Hello friends, tasty and delicious food by Jyoti channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको आंवले का मुरब्बा बनाना बताऊंगी। ये पूर्ण रूप से 100% प्योर है और शुद्ध तरीके से इसको बनाया गया है। इसमें किसी भी तरीके का कोई भी अलग से कोई भी इंग्रेडिएंट इस तरीके का नहीं डाला गया है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम इसे बनाना शुरू करते हैं और इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। इसके लिए मैंने ये आधी किलो आंवले लिए हैं, जो कि मैंने बिल्कुल धो लिए हैं रगड़ रगड़ के और साफ़ कर लिए हैं और इसके पानी को पूरा पोंछ लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इनको अच्छी तरह से पहले साफ़ करना है क्योंकि इस पे डस्ट और कुछ कण लगे हुए होते हैं, तो उनको अच्छे से साफ़ करके धो लिया है और सुखा लिया है। अब हम एक पैन लेंगे और गैस के ऊपर उसे रखेंगे। इसमें अब हम इतना पानी डालेंगे कि ये सारे जो आंवले हैं ये उसमें डूब जाएं और इसे हमको बॉयल करना है। बॉयल करने से ये सॉफ्ट हो जाएंगे और आंवले का मुरब्बा बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है। तो सारे आंवले हम इस पानी में डाल देंगे और इसे बॉयल करने रख देंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसमें किसी तरीके कोई कोई फिटकरी या और कुछ नहीं डाला है क्योंकि ये बिल्कुल शुद्ध तरीके से बना हूँ, बनाया गया है। देखिए फ्रेंड्स, सारे आंवले मैंने इसमें डाल दिए हैं और ये पानी में डूबे हुए हैं। इतना पानी ही आपको इसमें लेना है और इसे अब हम ढककर तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। तीन से चार मिनट में ही ये बॉयल हो जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एक उबाल आने तक इसको हम उबालेंगे और ये अच्छी तरीके से गल जाएंगे। इनका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा। ये देखिए, गैस की फ्लेम अब ऑफ़ कर देंगे और इसे दो तीन मिनट के लिए थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे ढककर, ताकि उसी गर्म पानी में ये थोड़ा और गल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये गल चुके हैं और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर थोड़ा सा ठंडा करेंगे और इसके पानी को हम फेंक देंगे। ये पानी किसी काम का नहीं है, इसे हम फेंक देंगे। अब सारे के सारे आंवले हमने प्लेट में निकाल लिए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे तरह से ये सारे गल चुके हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इनका कलर चेंज हो चुका है। अब फ्रेंड्स, हम एक पतीले में एक कटोरी भर कर चीनी लेंगे। आप चीनी को ज़्यादा या कम कर सकते हैं, लेकिन चीनी मुरब्बे में ज़्यादा ही करनी चाहिए क्योंकि उसके अंदर खट्टापन होता है आंवले के अंदर, तो ये सिरप धीरे धीरे उसमें ऑब्ज़र्व होता है।
ये देखिए, और इसमें ताकि ये चीनी नीचे से जले नहीं, थोड़ा सा पानी डाल, डालेंगे हम और इसको धीमी आंच पर, बिल्कुल धीमी आंच पर इसको चीनी को मेल्ट होने देंगे। अब फ्रेंड्स, हम ये आंवले जो हैं इसको फोक की मदद से प्रिक करेंगे। इसके अंदर चारों तरफ हम छेद बनाएंगे ताकि चीनी का रस इसके अंदर अच्छे से चला जाए। फ्रेंड्स, हमने पहले इसमें होल नहीं किए थे क्योंकि फिर अगर हम उसको बॉयल करते हैं तो उसका सारा जो उसके विटामिन्स, मिनरल्स जो भी हैं वो बाहर पानी में वेस्ट हो जाते आंवले के। इसलिए अब हम बॉयल करके इसमें ये छेद कर रहे हैं ताकि ये चीनी के साथ बॉयल भी हो जाएंगे और इसके अंदर ये सारा सिरप भी चला जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे आंवलों में मैंने फोक की मदद से प्रिक कर लिया है उन्हें। ये देखिए, अब इसमें सिरप जाना स्टार्ट हो गया है इन छेदों में और इसको हम इस सिरप में ही उबालेंगे। सारी चीनी मेल्ट हो गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम तीन चार दाने इलायची के लेंगे और इन्हें छील कर उस सिरप में ही डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, बड़ी आसानी से इसके दाने निकल जाएंगे। देखिए, इसी सिरप में हम ये ऊपर से डाल देंगे। आप इसको क्रश कर कर भी डाल सकते हैं। मैंने इसको साबुत ही डाला है ताकि दो तीन दिन तक भी ये इसमें रहेगा तो उसका इलायची का फ्लेवर इसमें अपने आप आता रहेगा। ये देखिए, सारे दाने अब हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, अब इस चीनी को हम तब तक इसके साथ बॉईल करते रहेंगे जब तक इनका कलर थोड़ा डार्क ना हो जाए। ये देखिए, दो तीन मिनट बाद ही इसको सिम पर हम पकाते रहेंगे और पकाते पकाते देखिए इन आंवलों का कलर किस तरह से हो गया है। अब गैस की फ्लेम बंद करके अब हम इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद ही हम इसे कांच के बाउल में या किसी कांच के कंटेनर में निकाल लेंगे। कांच के कंटेनर में निकालने से आंवला कई हफ्तों तक ख़राब नहीं होता है और सही बना रहता है। ये आंवला आपके शरीर के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है आंवला खाना। तो आंवले का मुरब्बा इस तरह से बनाएं और खाएं और अपनी फैमिली को खिलाएं। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और ऐसी ही बहुत ही हेल्दी रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और नीचे कमेंट करना ना भूलें। Okay friends, thank you and bye bye.